नमो नमो दर्शकों, कैसे हैं आप सब? बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल रीति रिवाज vijeta में। दर्शकों, आपने जो मेरा hotels के vouchers एंड उसका fraud जो है उस वाले व्लॉग को बहुत मुझे अच्छा रिस्पांस मिला। उस पर बहुत सारे लोगों ने अपने एक्सपीरियंस शेयर किए कमेंट बॉक्स में कि कैसे वो fraud होने से बचे। लेकिन कुछ ऐसे भी कमेंट्स आए कि कुछ लोग उसमें उन्होंने membership ले ली और अब वो अपनी उनकी सर्विसेज को अवेल नहीं कर पा रहे या फिर वो कैसे अपने पैसे वापस ले सकते हैं और उसके लिए वो बहुत परेशान है। तो दोस्तों, पहले तो मैं आपको ये कहना चाहूँगी कि अगर आपको कोई भी ऐसा कॉल आता है तो आप अगर वहाँ पे सिर्फ अगर एक हो सकता है आपको फर्स्ट टाइम ही आपके पास कॉल आए, तो आप मेरा वीडियो ज़रूर देखो और वहाँ जाके आप ठीक है उनकी प्रेजेंटेशन अटेंड करो, लेकिन कभी भी अपना डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड और कैश कुछ मत लेके जाओ, because वो आपको ऑन टेबल membership लेने के लिए बोलेंगे। और वो membership को आजकल उन्होंने फैशन बना लिया है, ओनरशिप बोलना शुरू कर दिया है कि आपको हम ओनरशिप प्रोवाइड करा रहे हैं, आप अपने मालिक होंगे और इस तरीके से आप अपने holidays को प्लान कर सकते हो। तो प्लीज़ उनके ट्रैप में बिल्कुल मत फंसना, वो इस टाइप। और लेकिन मैं अब उन लोगों के लिए बताना चाहूँगी कि जो ऑलरेडी ट्रैप्ड हो चुके हैं और वो अभी उनकी सर्विसेज भी अवेल नहीं कर पा रहे, तो उन्हें क्या करना चाहिए। मैं अपना एक्सपीरियंस बताती हूँ आपको कि मैंने इनिशियली ली थी जुकासो की, जुकासो jukasso journeys की मैंने ली थी गुड़गांव में। उन्हीं उन्होंने अपने होटल में ही हमें इवनिंग में इनवाइट किया था, हम वहाँ पे गए एज अ गेस्ट और उन्होंने अपनी प्रेजेंटेशन दी। प्रेजेंटेशन हमेशा फोर्टी फाइव मिनट्स की होती है, हर एक क्लब की फोर्टी फाइव मिनट्स की होती है। वो प्रेजेंटेशन देने के बाद में उन्होंने, ठीक है, हम वहाँ पे मैनिपुलेट हो गए कि ठीक है कि बहुत अच्छा लगा कि हाँ holidays अच्छे हो जाएंगे, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। हमने फिफ्टी फाइव थाउजेंड वहाँ पे on the table credit card से स्वाइप करा के ज़ीरो परसेंट इंटरेस्ट पे बनवा लिया, दे दिया। लेकिन उसके बाद में लगातार तीन साल तक हम ये उनको करते रहे, कॉल्स पे कॉल, कभी कोई हमारी कॉल अटेंड नहीं करता था, मेल कर रहे हैं तो कोई हमारे मेल पे रिस्पॉन्स नहीं देता था। तो इस तरीके से वो होता गया। फिर मेरे हस्बैंड ने तो बोला कि चलो इसको बैड डेप्ट समझ के छोड़ दो, लेकिन मुझे बहुत गुस्सा आया कि हमारा हार्ड मनी है लगा हुआ है उसके ऊपर में और ऐसे कैसे कोई वो कर सकता है करके। तो फिर हमने, हम दोनों हस्बैंड वाइफ उनके वहीं पे जहाँ जिस जहाँ से हमने उनके होटल से लिया था, वहाँ पे उनका कॉर्पोरेट स्टाफ भी बैठता था। और हमें ये भी पता चला कि वहाँ पे यूजुअली वो वीकेंड्स में इवनिंग में ऐसे ही प्रेजेंटेशंस रखते हैं और बहुत सारी फैमिलीज़ को इनवाइट करते हैं। तो हम वीकेंड पे ऐसे ही टाइम पे गए जब वहाँ पे प्रेजेंटेशन ऑलरेडी चल रही थी और वहीं जाके हमने अग्रेसिवली पूरा शाउट किया ताकि और भी जो गेस्ट आए हुए हैं, लोग आए हुए हैं, उनको भी पता चले कि जो ये membership है ये fraud है और इसको देने से कुछ हासिल होने वाला नहीं है, उनको कोई हॉलीडे मिलने वाला नहीं है। तब उनको अपनी रेपुटेशन को बचाने के लिए उन्होंने हमें बोला कि प्लीज़ प्लीज़ आप हमारे प्लीज़ बैठिए, हम कुछ करते हैं। फिर हमें हस्बैंड वाइफ को दूसरे रूम में बिठाया और फिर वहाँ पे उन्होंने जो हमारी membership है उसको फिर रिन्यू कर दिया उसको कि हमारी वैसे वो दो साल बाद ख़त्म ही होने वाली थी, लेकिन हमने तो एक दिन भी यूज़ नहीं किया था। तो उन्होंने फिर नेक्स्ट फाइव ईयर्स के लिए उसको रिन्यू कर दिया कि हम आगे इसको यूज़ कर सकते हैं, जिसमें कि हमने उसको एक बार अवेल भी किया, लेकिन सीरियसली बताऊँ इतना पैथेटिक हमारा एक्सपीरियंस रहा कि जो वो होटल आपको प्रोवाइड कराते हैं वो मतलब सीरियसली वो हॉरिबल सिचुएशन थी कि कोई भी अपनी फैमिली को ऐसी जगह पे नहीं ले जाना चाहेगा। जब हम वहाँ पे पहुँचे तो हमें फिर वहाँ से चेंज करके अपने पैसे लगा के दूसरे होटल में रहना जाना पड़ा हमें। तो इसलिए आप इन चीज़ों को तो सोचो ही मत कि आपको कोई अच्छे हॉलीडे वो करके देने वाले हैं। और अगर आपने भी अगर ऐसे किसी क्लब से membership ली है, किसी होटल से ली है कि जहाँ पे उनका कॉर्पोरेट स्टाफ बैठता है, आपको थोड़ा सा भी आइडिया है, आप वहाँ पे जाओ और आप वहाँ पे ऐसे ही अग्रेसिवली बोलो, उनका वीडियो शूट करो कि मैं आ, हम आपको सोशल मीडिया पे डालने वाले हैं। तो अपनी रेपुटेशन को बचाने के लिए वो ज़रूर कुछ ना कुछ आपको करेंगे, या फिर जो आपके हार्ड कैश गया हुआ है मे बी उसमें आपको कुछ vouchers दे देंगे यूज़ करने के लिए, उनके बहुत सारे टाइप्स होते हैं, तो कुछ तो शायद ना से कुछ ज़ीरो से कुछ ना कुछ तो मिलेगा, तो वो पॉसिबिलिटी है। जैसे कि जो मेरा लास्ट वीडियो था जो आप लोगों ने होटल और fraud का देखा था, वो मैंने जिस कंपनी के लिए बनाया था तो वो उनका मुझे कॉल आया कि मैं इस वीडियो को डिलीट कर दूं क्योंकि उनकी रेपुटेशन ख़राब हो रही है। और उन्होंने इवन मुझे ये भी ऑफ़र किया कि वो मेरे मेरे पूरे फैमिली को मैं मतलब वहाँ पे डिनर अरेंज करवाएंगे ये वो, लेकिन मैं नहीं चाहती थी कि जो मेरे साथ हुआ ना वो किसी के साथ भी हो। तो मैंने वो उनको साफ मना कर दिया कि मैं अपना वीडियो डिलीट करने वाली नहीं हूँ, आपको जो करना है कर लो। और मैंने मैं तो ऐसे ही डालूँगी वीडियोस को। तो ऐसे ही प्लीज़ आपको मैं बार बार बोलूँगी अपने फ्रेंड्स को सबको ये वीडियो ज़रूर भेजो कि कोई भी इस टाइप के दिल्ली एनसीआर और बड़े शहरों में ना बहुत ज़्यादा ये चीज़ें फैली हुई हैं। वो क्या करते हैं, एक कोई बैंक्वेट हॉल ले लेते हैं और वहाँ बैंक्वेट हॉल में अपना कोई उनका कॉर्पोरेट नहीं बैठता वहाँ पे, सिर्फ टेम्पररी बेस पे बैंक्वेट हॉल को रेंट पे ले गए और वहाँ पे एक गैदरिंग, वहाँ पे पाँच दस पंद्रह फैमिलीज़ को बुला के अपना प्रेजेंटेशन देते हैं। तो उनका मोटिव ये होता है कि किसी ना किसी को तो आप वो ट्रैप करेंगे और फिर उसको अलग अलग नाम से प्रेजेंट करते हैं कि हम आपको membership नहीं दे रहे, हम आपको ओनरशिप दे रहे हैं, हम आपको खुद आपकी holidays ऐसे प्लान होती हैं वैसी प्लान होती है। मैं बोल रही हूँ वैसे भी कोविड का टाइम है, तो जब आप अपना अपने हिसाब से ही कहीं पे जाएं तो अपने आप करके जाएं। ये इन hotels और क्लब्स वालों के ऊपर भरोसा करना बिल्कुल ही बेकार है। तो अगर आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना और लोगों और भी लोग ना ट्रैप हों तो इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करना दोस्तों। ऐसे ही मेरे साथ बने रहिए। नमो नमो दोस्तों।